अगर आप किसी ऐसे इंसान से मिलें जिसे देखकर आपको लगता है कि आपकी लिए परफेक्ट है और थोड़ी दिनों में आपका मैरेज है तो आप क्या करोगे है अब थोड़े दिनों में उसके शादी होने वाली है वो एक दिन अपने बिल्डिंग की लिफ्ट में थी उसी लिफ्ट में फिर के इंडर करता है कि हमारा ओर एक मेईन क्यारेटर है की के बास एक कंटेनर है जहाओ और उसने सब उसका सामान रखा हुआ है क्रिम लोटिस करती है कि वो आफरिका जाने वाला है वो देख रही थी तो के कहता है कि यह जहने बार है तो जगा का उसने नाम लिया कहता है मुझे लगा कि तुम इंटरस्टेड हो क्रिम कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है एक दुसरे को फर्स टाइम देखते हुए ही इन दोनों में बहुत ही स्ट्रॉंग एट्रेक्शन है के क्रिम से कहता है कि हमारी लिफ्ट नीचे जाने तक अगर लिफ्ट में कोई भी नहीं आया तो तुम्हें मैं ड्रिंग के लिए लेकर जाऊंगा क्रिम पुछती के ऐसा क्यों गहता है कि क्या तुम्हें बताना पड़ेगा वो उससे फ्लर्ट कर रहा था लिफ्ट नीचे आगे फिर भी इनके लिफ्ट में कोई भी नहीं आया पर क्रिम वहाँ से चली गई इसके बाद थोड़ी देर में अपने काम के लिए क्रिम एक जगा पर आती है इसे के पैरलल में उसी जगा पर हम केकों भी देख सकते है केक की कंस्ट्रक्शन की जॉब थी उसका अब जॉब चला जा जुका है तो उसे आफ्रीका जाना पड़ेगा इस सीन में हम देखते है केका कोवर कर उसके बास बात करने के लिए आता है कहता है कि अगर तुम अपने बॉस की बात मान लेते तो एक कंपणी अभी भी सही रहती है जिस तरह से बिजनेस में बेंट होना चाहिए उस तरीके से के नहीं होता उसकी वज़े से उसकी कंपणी डूप गई पर सारे employees के पैसे उसने खुद से दिये है ये employee इसके लिए thankful था यहाँ पर बात कर रहे थे तब एक के नीचे क्रीम को notice करता है वो एक address ढूण रही थी तो उसे help कर देता है उसे देखकर वो बहुत ही surprised है उसे मजाग में कहता है हमें मेले बहुत दिन हो चुके कैसी हो तुम क्रीम उसे ignore कर देती है और वहाँ से आगे जाती है वो actual में एक jewelry designer है वहाँ पर वो delivery करने के लिए आई हुई थी वो फिर washroom गई और अपने फियांसे को call लगाती है उसे बोर हो रहा था तो फियांसे से कहती है क्या मुझे तुम lunch पर मिल सकते हो उसका फियांसे उसे मना कर देता है वैसे भी ये दोनों आज एक business meeting के लिए मिलने ही वाले है क्रीम फिर आसपास के जगा देख रही थी तो एक library में हुआई वो books देख रही थी पर अचानक से के ने उसके पास आकर उसे surprise कर दिया वो घबरा गई और उसी वज़े से उसे एक paper कटाया के फिर उसे sorry कहता है जल्दी से जाकर उसके लिए एक bandage लेकर आता है क्रीम अभी भी उससे कोई भी बात नहीं करी उसे अलग-अलग बहुत सारे question पुछता है क्या तुम यहाँ work करती हो तुम आज क्या करना चाहती हो वो उससे कहता है मेरे साथ तुम time spend करो क्रीम पुछती है मैं ऐसा क्यों करूंगे वो कहता है कि तुम board लग रही हो वो उसका नाम पुछता है तो कहती है कि मेरा नाम एक लड़की है वो कैसे उसका नाम पुछती है तो के भी कहता है कि मेरा नाम एक लड़का है यह फिर चलते चलते एक movies और games के shop में आये यहाँ जब में movies के बारे में बात करते तो इनमें एक अच्छी bonding होती है क्रीम को स्केरी मूविस पसंद नहीं है यह कहता है कि reality स्केरी मूविस से भी स्केरियर होती है यह दोनों फिर डिसाइड करते है कुने होरर मूवी देखनी है यही पर इस shop में private movie screening के लिए studio था जहाँ पर यह movie देखते है movie देखते देखते के डर जाता है तो क्रीम का हाथ पकड़ लेता है इस पर वो बहुत हस्ती है movie देखने के बाद यह बहार आए यह क्रीम से गयता है कि आज मेरा Korea में last day है शायद तुम last person हो जिसे मैं मिलने वाला हूँ यह खिड़की से view देख रहे थे तो केक क्रीम के बहुत ही पास आ गया इसे हो किस कर लेता है इसके बाद यह दोनों intimate हो जाते है कि जब washroom गया उतने यह टाइम में क्रीम वहाँ से चली गई वो अपनी कार में कुछ चीजों के बारे में सोचती है और फिर से वापस आ जाती है के उसे पुछता है तुम चली क्यों करी थी क्रीम कहती है ऐसा कुछ भी नहीं था इसके बाद यह दोनों कैफे में आये क्रीम ने कैसे कहा कि आज उसे शाम 6 बजे से पहले घर जाना पड़ेगा के उसे पुछता है तब तक हमें क्या करना चाहिए के कहता है कि मेरे साथ अलग अलग चीज़े ट्राय करो हम ज़रा मज़े करेंगे के फिर क्रीम को एक छोटे से रोलर कोस्टर में लेकर आया जब वो मीड एयर थी तो वैसे ही छोड़कर आके चला जाता है क्रीम बहुत ही डर गई थी नीचा आकर उसे बहुत मारती है इन दोनों को इससे बहुत मज़ा है चलते चलते क्रीम के फीट दुखने लग गए थे कि उसे मसाज देता है क्रीम उसे बुच्छती है तुमने मुझे ड्रीन्स के लिए क्यों इन्वाइट किया था यह कहता है तुम्हारे फीट बहुत ही ब्यूटिफुल है इसे मुझे मसाज देना था यह चीजी डायलोग सुनकर क्रीम उसे कहती है मुझे पता था कि तुम ऐसा ही कुछ कहोगे इस पर बहुत अस्ते है क्ये ने फेस से क्रीम को पकड़ लिया क्रीम कहती है क्या हमें कोई देख लेगा यह कहता है कि मुझे कोई फरक नहीं पड़ता इसके बाद अब क्रीम का जाने का टाइम हो चुका है कि उसे लिफ्ट दे रहा था क्रीम को एक कॉल आया जिसो इगनोर कर दिया इससे जरा वो नर्वस हो गई थी क्रीम को गाड़ी के कमपार्मेंट से सिगरेट निकालने के लिए कहता है क्रीम जब निकाल रही थी तो वह एक लड़की की फोटो है वो उसे पूछती है कि लड़की कोन है क्रीम कहता है कि कोई भी नहीं वो उसके बार में बात नहीं करना चाहता क्रिम बार-बार पोछती है फिर इस पर वो चिट गया था क्रिम को जहां जाना था के ने उसे वहाँ ड्रॉप कर दिया कहता है मैं तुम्हारे लिए यही वेट करूँगा अगर तुम चाहो तो यह रात हम साथ पिता सकते हैं क्रिम कहती है कि मुझे 30 मिनिट्स दो के एक beautiful सा song सुन रहा था तो यह song वो क्रिम को सुनाता है कहता है कि आज रात मुझे लगता है कि मैं यही सोऊंगा यह मेरी यहाँ एक last रात है तो मुझे आसमान के नीचे सोना है क्रिम फिर गेके साथ शॉपिंग करने के लिए आए वहाँ बर अलग-अलग आउटफिट वो ट्राइ करती है कि एक को बहुत बोर होता है फाइनली वो एक आउटफिट चूस करती है अपने खुद के कपड़े स्टोर में रख देती है और वही आउटफिट पहन कर वहाँ से भाग जाती है इसके बाद ये दोनों एक केमिंग पारलर में आये यहाँ वर उन्होंने इतना शोर शरावा मचाया कि सब लोग डिस्टब हो रहे थे यहने इससे कुछ भी फरक नहीं पढ़ने वाला था ये दोनों बहार खुम रहे थे तब ये अचानक से बारिश आ गए इन दोनों को फिर से इंटिमेट होना था तो एक होटेल में आकर वो इंटिमेट हो जाते है इसके बाद ये डिनर करने के लिए पहार आये यहाँ पर क्रिम फिर से बुछते है जिस लड़की की तुम्हारे पास फोटो है वो कौन है यह गयता है वो मेरे साथ काम करते थे तीन साल तक हम रिलेशन्शिप में थे वो इससे शादी ही करने वाला था पर मेरे फ्रेंड के साथ ही वो इंटिमेट हो गए गटिया जैस यह है किसी और के साथ उसने शादी की यह बहुत ही हार प्रोकन है इसलिए हमेशा उसकी फोटो वहार रखता है वो गयता है हम दोनों में जो था अगर वो प्यार था तो यह बहुत ही घटिया था क्रीमु से बोचती है तुम अभी भी उसकी फोटो क्यों रखते हो यह कहता है कि हम लोगों को बहुत ही चलती भूल जाते है मुझे कभी भी उससे भूलना नहीं है क्या कहता है कि अब मैं तुमसे ब्वेशन पोचूँगा वो पुछता है कि अगर तुमारे लिए एक परफेक्ट पार्टनर हुमारे शादी से पहले तुमें मिले तो तुम क्या करोगी क्रीम कहती है कि मैं उससे बहुत मारूंगी इगनोर करकर वहाँ से चली जाओंगी तो कैसे पूछती है कि अगर तुमारे साथ ऐसा हुआ तो तुम क्या करोगे क्या कहता है कि मैं उससे पूछूँगा कि हमारी लिफ्ट नीचे नहीं जाती तब तक अगर कोई भी लिफ्ट में नहीं आया क्रीम कहती है हम दोनों में कोई भी अटेज्मेंट नहीं हो सकते हम दोनों ने एक दूसरे को प्रॉमिस किया था वो फिर वहाँ से चली जाती है जहाँ पर वो वेट कर रही थी वहाँ के भी उसके साथ वेट करता है क्रीम का फिर फियांसे आया और उसके साथ वो गाड़ी में आगे चली गए क्रीम और उसका फ्यांसे यह साथ साल से एक साथ है वो उससे पूछता है कि तुम उसे डिनर के लिए मिलने वाली थे तुम आई क्यों नहीं अब हमारी शादी होने वाली है और शायद तुमें टेंशन आ रहा है यह सब को चीज़े में समझ सकता हो क्रीम और उसके फ्यांसे ट्राफिक में थे तो के भी उनका पीछा करता है क्रीम अपने फ्यांसे से पूछती है कि अगर हमने शादी कैंसल कर दिये तो क्या होगा इस पर फ्यांसे कहता है कि मुझे गुसा मत दिला यह दोनों फिर एक कैफे में आ गए फ्यांसे कहता है मैरे जिक कुछ बड़ी बात नहीं है इसे तुम ज़्यादा सिरियसली मत लो क्रीम बुछती है क्या तुम मुझे बोर नहीं होगे वो कहता है सब लड़का साथ साल के बाद एक जिसी बन जाती है मुझे शादी करनी है तो मैं तुम से ही करूँगा और प्यार क्या होता है प्यार भी तो यही है यह दोनों बात कर रहे थे तो इसी रेस्टोराण में फिर से के आ गया वो अपने फियांसे से कहती है क्या तुम्हें पता है कि मैं दिन पर किस के साथ थी वो केकी तरफ पॉइंट करती है वो फिर केक के पास है उसके मूँ उपर उसने पानी मारा यह सब तमाशा देक कर फियांसे वहाँ से चला जाता है कि क्रिम के पास आकर कहता है कि यह बहुत ही इंपल्स ही हुथा तो कहती है हमारे बीच डील थी तुम्हें मुझे छोड़ देना चाहिए था उसका मोड सही नहीं था तो कहती है मुझे चेर रब करने के लिए कही लेकर चलो यह दोनों फिर एक क्लब में आए क्रिम को उसके फियांसे का कॉल आता है यह था है यह मैं सब को समझ सकता हूँ तुम्हें भी कभी-कभी फिलिंग की जरूरत है तुम आज रात उसके साथ जो भी करो इसे मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता कल से हमारी जो रिलेशनशिप थी यह हम कंटिनू करेंगे यह फियांसे भी उसी कलब में था के और यह फियांसे एक दूसरे के आमने सामने आये यह फियांसे कहता है क्रिम का अच्छे से खायाल रखना वो सिर्फ तुम्हें यूज कर रही है जादा अपने होप्स मत बढ़ाओ इसके बाद के क्रिम के पास आया जब यह दोनों इंटिमेट हो रहे थे तो क्रिम अपने फियांसे को कॉल लगा थी है उसी जेलस फिल कराने के लिए सब आवास सुना रही थी इससे के बहुत ही चिर जाता है कहता है मुझे तुम समझती क्या हो जब मेरे साथ थी तो उसी को इमेजिन कर रही थी इस पर इन दोनों का चखड़ा हो गया यह दोनों इस क्लब से चले के वह फिर से एक पार्क में मिले क्रिम कैसे कहती है तुमें एक बहुत ही घटी आदमी हो तुम कल जाने वाले हो हर आदमी कहता है कि उसे मजे करने है वर जब responsibilities की बारी आती है तो कोई भी ready नहीं होता वो hurt हो रही थी तो के उसे गले लगा लेता है यहाँ बहरी एक bench वरो hangout कर रहे थे केनेक मार कर लिया क्रिम को इस bench पर अपना हाथ रखने के लिए कहता है उसका हाथ वो यहाँ ड्रॉ करता है क्रिम बुष्टी की यह क्या है वो कहता है कि जब भी मुझे तुमारी याद आएगी तो यहाँ इस spot पर मैं आ जाऊंगा यहाँ इसी पार्क में एक statue था कुछ फूल लेकर इस statue के सामने खड़े होते है जिस तरह से wedding walls ले जाते है इसमें commitment तो करते है पर हर question के बाद no कहते है यानि कि क्या आप पूरी जिंदगी एक दूसरे के साथ बिताएंगे इस पर यह दोनों ना कहते है इसके बाद यह दोनों see के पास आए या अबर cream कैसे कहती है जब भी आप किसे से प्यार करते हो तो हमेशा couple की तरह ही रहना चाहिए यह प्यार खत्म हो जाने से पहले एक दूसरे के life से चले जाना चाहिए इसके बाद यह दोनों एक wine shop में आए के shop owner से गयता है कि आज ही हमारी शादी हुई है में पास कोई भी पैसे नहीं है तो क्या तुम मुझे वाइन गिफ्ट कर सकती हो कि हमेशा बहुत ही चार्मिंग होता है तो इसलिए यह owner उसे गिफ्ट कर देती है इसके बाद यह दोनों फेसे होटेल में आए केक को अब जाना पड़ेगा तो क्रीम उसे शेविंग करने में हेल्प करती है कि यही शेविंग क्रीम क्रीम के शोल्डर पर लगाता है वहाँ पर एंजल लिखता है इसके बाद यह दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है क्रिम कहती है चलो एक दूसरे को हम stories सुनाते है कि इंटरस्टेंट नहीं था तो खुद सुनाना श्टार्ट करते है वो कहती है कि जब मैं छोटी थी तो हम सब classmates के पास कोई भी शाप ना नहीं था एक लड़की के पास था तो हमेशा उसकी pencil बहुत ही शाप रहती थी मेरी मदर कभी भी मुझे शाप pencil नहीं दे थी थोड़ी सी blunt रखती थी एक दिन मैंने मेरी pencil को बहुत ही sharp किया था मैंने जब उससे bright किया तो जल्दी से तूट गई थी तब मुझे पता चला कि मेरे पास हमेशा जो ब्लंड पेंसिल रहती थी वो lifelong है यह जो conversation है यहाँ पर क्रीम अपने फियांसे और केक को compare कर रही थी उसका फियांसे उसके लिए lifelong commitment है केके साथ उसके relationship एक शाप पेंसिल के तरह है जो कभी भी तूट सकती है अब सुबा होके तो एक जगा पर एक breakfast करने के लिए क्रीम को पीने के लिए थोड़ा सा warm water चाहिए था कि उससे पूछता है कि हम दोनों क्यों नहीं treat कर सकते हैं तुम्हें जो पी चाहिए वो हम कर सकते हैं क्रीम कहती है कि हम आज ही मिलें और बहुत बार एक दूसरे के साथ intimate हो गए और हमने continue किया तो कितना continue कर सकते हैं 1 month, 2 month, 6 month इसके बाद हम एक दूसरे से बोर हो जाएंगे मुझे अभी अभी warm water चाहिए था पर तुम उठी भी नहीं अगर तुम मेरे लिए care करते तो तुमारे साथ में date पर आ सकती थे ये दोनों एक दूसरे से पूछते हैं कि क्या तुम खुश हो पर ये दोनों खुश नहीं है इसके बाद क्रीम ने केक को एक bracelet दिया जो बहुत ही tight बान दिया केक उसकी हमेशा याद रखे इसलिए उसने वो दिया था के कहता है कि तुम इसे कितना भी tight बान लो कभी ना कभी तूटने वाला ही है क्रीम कहती है तुम मेरी एक अच्छी memory हो मैं इसी तरीके से तुम्हें याद रखना जाती हो इसके बाद उसने क्याब की और वहाँ से हो चली गए इसके बाद कुछ टाइम गुजर चुका है जिस पार्क में के और क्रीम मिले थे उसी पार्क में उसकी शादी हो रही है वो फिर से उसी बेंच पर आती है जहाँ पर के ने उसका hand draw किया था क्रीम का hand draw करने के बाद के ने अपना हाथ भी draw किया था यह देखकर वो अपनी life से move on करती है इसी तरह के से movie end हो जाती है जो भी इस movie का point था यह क्रीम ने उसकी pencil की story में हमें बता दिया था आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दवने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक निमय के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आप का खैल रखे